मोहन गार्डन 25 एस के निगम पार्षद श्याम मिश्रा के तत्वाधान में अनेक बीजेपी कार्यकर्ताओं ने केजरीवाल सरकार के खिलाफ विरोध प्रदर्शन व एक दिन का अनशन भी किया। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल से MCD के तेरह हज़ार करोड़ रुपए का बकामा रकम देने की मांग कर रहे हैं।
दरअसल मामला तेरह हजार करोड़ रुपए से जुड़ा हुआ है। आपको बता दें कि दिल्ली बीजेपी ने केजरीवाल सरकार पर दिल्ली नगर निगम के तेरह हजार करोड़ रुपए न चुकाने का आरोप लगाया है, जिसके चलते दिल्ली बीजेपी पिछले काफी समय से केजरीवाल सरकार पर लगातार हमलावर नजर आ रही है। राजधानी में अक्टूबर महीने से ही हर नुक्कड़ और चौराहे पर केजरीवाल जी MCD के तेरह हजार करोड़ रुपए की बकाया रकम कब दोगे के पोस्टर नजर आ रहे थे। अक्टूबर माह से ही केजरीवाल और दिल्ली बीजेपी के बीच इस तनातनी का मामला चला आ रहा है, जिसके बाद पिछले 11 दिनों से केजरीवाल के आवास के सामने MCD के लोगों द्वारा प्रदर्शन जारी है। दिल्ली सरकार के द्वारा पैसा रोके जाने पर तीनों निगम अपने नियमित काम करने में सक्षम नहीं हो पा रहे हैं और निगम कर्मियों की तनख्वाहें रुकी हुई है। इसका सीधा असर निगमों के अंतर्गत काम करने वाले संस्थानों पर पड़ रहा है, जिसकी वजह से निगम पार्षद व MCD के अधिकारी और बीजेपी कार्यकर्ता धरने पर बैठे हुए हैं।
ये तेरह हज़ार करोड़ रुपया हमारा संवैधानिक प्रक्रिया है जो हमें उनको देना चाहिए नगर निगम को। तीनों नगर निगम का, जिसमें हमारे उनतालीस सौ साठ करोड़ रुपया हमारा एसडीएमसी का है और तेरह हज़ार करोड़ तीनों नगर निगम मिला के है, वही हम मांग कर रहे हैं और उसी के समर्थन में हम लोग आज उपवास पर बैठे हैं दस से पाँच। आज देखिए कि दस ग्यारह दिन से तो हमारे केजरीवाल जी के घर पर हमारे तीनों मेयर बैठे हैं, हर अपने विधायक के यहाँ भी प्रदर्शन किए थे पिछले दिन और आज हम लोग एक दिन के सांकेतिक धरना पर बैठे हैं।
INBCN news के लिए दिल्ली से संवाददाता ब्रजेश कुमार की रिपोर्ट।